नमस्कार दोफ्तों में संदीव सागत आप सभी का आज किस नहीं क्लास में दोफ्तों आप सभी की समस्त में हिंदी का पूरा का पूरा माडल पेपर लेकर आचुका हूँ तो यह वीडियो बीडियो के फिर्ष्ट एर, फिर्र्ड एर, तीनुएर के चात्रों के लिए इंप्टेंट है जहां पर लिखित परिच्छाएं होने वाली है उनिवर्शिटियों के स्टूडेंट के लिए मॉस्ट इंप्टेंट है तो आप सभी के बहुत सारे कमेंट में बताने वाला हूं तो पृष्टले सालों के माडल पेपर मिलाके नया तयार किया जाता है लोगों में नडे इसमें पर चोछों को प्रसνο आप पढ़ने पढ़के जाना आपके लिगाम में और कौन से आने कई ज्यादा चांचेज है तो वीडियो को सुरुस लेकर लाट तक बने रहेगा मैं फिर से बोल ला हूं मैं आप लोगों को इस वीडियो से कम से कम नहीं तो यहानि कि मिक्स्ड करते हैं और कई कर दो से कर्दीन कि और क्लिज़ियो से करें होगें तो इस बाइंड पर आपके से मिक्स्ड कर दिहीं और कंवर सिर्फ यववषन फula क्रिटाय कौन में परिष्ट कर दिये तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं क्यों दोस्तों मैं आपको यह भी बता दूँ कि सभी निवर्सिटी की बात तो मैं नहीं कर सकता लेकिन सेवंटी पर्षेंट इन्वर्सिटियों में खंड आ खंडबा खंड सा ऐसे पार्ट में डिवाइड होके कोश्चिन मुझे जाते हैं होगा ठीक है याद रखेंगा 50 सब्सक्राइब कोश्चिन पूछा जाएंगे और खंडबा में धाइसो यानि की 250 में आप लोगों को उत्तर देने होंगे जिसके लिए आप लोगों को लग उत्तरे कोश्चिन मिलेंगे ठीक है और खंड सा में इसमें विश्तित दिया यान आप लोग कोश्चिन बता देंगे उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टन को उसको सिलेक्ट करा देंगे आप लोग नोट डाउन कर लीजेगा ठीक है लिख लीजेगा अपने इस याई स्कीन सोट भी ले सकते हैं ठीक है पहला कोश्चिन है खंड आका जो कि एतिलग उत्रिये क पर लिखा है प्षाब लिखा यादर रखेगा अगला कोश्चिन नंगा टिकांक कि नाम लिख्याइं की चार नअट पॉस्टक के लेकड कौन है ठीक है अगला कोस्चिन है के चार प्रकार के नाइकों के नाम लिख ju इसमें अगला प्रश्ण है कि दुबीदियू के चार नाटकारों का उलेक कीजिए ओके अगला कोश्चन है कि बैर क्रोध का आचार या मुरब्बा है यह कथन किसका है किनी चार लली दिमंद्धकारों के नाम लिखिए ठीक है तो यह रहे खंड आके यहनी कि अतलग हुत्रे के मोस्ट उपाड़न कोश्चन अब इसमें से टॉप से कौन है तो पहला जो कोश्चन आ欠क की सिर्दंधकारों कि बिखाएंगा यह लाक प्र लिखा यह पर लीजएगा यह कोश्चन आप आप लोग गूगल पर जो भी आप लोगों शीरीज है या फिर बुक है उसमें पढ़ लीजेगा ठीक है क्योंकि एंसर बताने में तो वीडियो बहुत लंबी होगी तो आप सभी की ज्यादा कमेंट आदेक सर इंपॉर्टन कोईच्चन बता दीजिए एंसर हम खुद ढोंड लेंगे ठीक है तो उसी के हिसाब से में आप लोग इंपॉर्टन बता दे रहां क्योंकि टाइम ज्यादा है नहीं आप सभी के पास एक्जाम होने वाले अगला कोश्चन है कि संखला की कडिया पुस्तक किसकी है यह मोस्ट इंपॉर्टन नहीं है ठीक है यह आप लोग ना लेकिन जीवन पर चेक मतलब यह हो गया उनका जर्म कहां पर उनका माता पिता कर उनकी फिच्छा क्या थे उनकी रचनाय रची है उनकी का विभासा क्या थी उपन्याज कितने थे तो आप लोगों को काफी मदद मिलेगी हजाय परसाद दुबेदी से एक्जाम में कोश्च पढ़ लिजेगा यह भी इंपॉर्टन कोश्चन द्रस सिधांत पुस्तक के लिखक कौन है आने के तो मैं गारंटी नहीं लोगा कि कोश्चन आई जाएगा लेकिन चांसे जहां आने के तो पढ़ लिजेगा इस कोश्चन को भूई को अब प्रकार के नायकों का नाम लिखे यह भी कोई मोश्च नहीं अगला वह मोश्च इंपॉर्टन दुबेदी के चार नाटक कार हैं उनके नाम लिखना आप लोगों को पॉइंट वाच करके लिख दीजेगा यह वे पूरे के पूरे आने के चांसे सब्सक्री ठीक है तो यहां पर समाप्त होते हैं आते लिए घुत्रे कोश्चन तो कौन से चार ललित निबंदकार हैं उनके आप लोगों को नाम रिखना है ठीक है यह इसको पढ़ लीजेगा ठीक है लत निबंदकार ठीक है तो यहां पर समाप्त होते हैं आते लिए घुट्रे कोश्चन थे जो कि मोश्ट इंपरें थे मैं नहीं आते बटाएंगे यह जो करने के लिए आता है अदलग होते होते हैं में कुछ आप लोगों को इस प्रवर करने के लिए कि कुछ न्याफिक तो इसमें नहीं करने के लिए तो इसं या फिर एकी सेंटेन्स या फिर या फिर जो आप लोग कह सकते हैं कि संबतर्ब नया आया ने आप लोगे का दिया उसके ले कि कौन से इस वार जयादा willen हैं संदर्ब सब्सक्राइब नहीं आप लोगों को सही करांगा कि आप लोग पढ़के जाएगा अगर पढ़ना चाहे करना चाहें जिसके बारे माधिक जानकारी आप फिर पाट से लिया गया है और अप्लोगों को लिखना ओता है तो इसमें अथो करेंगे तो चाहे आप लोग संदर से करेंगे ठीक हैं मैं लिखा कि केवल अपनी स्था रखता हूं यहां दूसरी की बावना में उसकी सोभीक्रती है तो इसमें भी दो दिये गए हैं तो उसमें से आप लोग चाहाब उपर वाला करिए कर यह मन की सारी भानत है इसको आप लोग तेकर करेंगे संदव सहीद भ्याक्या ठीक है अगला संपसंग भ्याक्या आप कि खातो है कि तो तो नहीं को सब्सक्राइब करने होंगे तो आप लोगों कि अब याद कश्ड़ आ देना होगा तो अब इसके आपको पढ़के सुना देता हूं करोड़ा शुक्ल जी का मनोब ग्यानिक निबंद है कथन की भी अख्या कीजिए उसे में अथवा कोश्चन मिल जाएगा कि अस्त की पुकार हिमाले निबंद में आये मिस्र जी के विचारों को उध्गटित कीजिए अगला इसी में आप लोगों के लग उत्रे बेश की कोश्चन तो संदर्व सहिद व्याख्या के लिए मैंने बताए दिया इसमें तो जाएंगे फोट्वाटन के बता दे रहा हुँ इसमें यह पढ़ लीजेगा यह को इतना मोश्च इंप्वाटन नहीं लेकिन आप लोग इसके पढ़ सकते अधवा नहीं भी पढ़ सकते अस्तिकी पुकार पढ़ लिए यह इंपॉर्टन कोश्चन मिस्र जी के विचार आपके जाम में आएका जैसे भी कोईशन आपको मिलेगा पर साथ जिसे सम्मधित आपको जितना आता रहे का सारा लिख डालिएगा ठीक है दो-3 भर दीजिएगा ठीक है अगला को चैने के लली निबंदकार की विस्षथा बताई है तो जो लली निबंदकार उनकी मुझ की आए वह आप लोगों को लिखना है तो जिसने मोस्ट हम सब्सक्राइब करने के लिए बहुत्त पर लोगों को बढ़ने के लिए दिए रिखाय की अलख आजादी की भारत के पुराने गहरों कि याद दिलाता है कि समच्छा नाटक अलग आजादी की आजादी के आलोग में कीजिए यह मुश्च इंपार्टन नहीं इसको हम सिलेक्ट नहीं कराएंगे आप लोग ना पढ़ सकते इसको ठीक है अगला कोश्चन एक लंबी कविता का अंत दिबंद में लेखक के विचार कोश्च की देख को आप लोग इसको भी थोड़ दीजिएगा यह मुश्च इंपार्टन नहीं इतना कि नाटक प्रमग तत्तों का वड़न कि यह मुश्च इंपार्टन कॉश्चन नाटक के बारें पढ़ लीजेगा नाटक के प्रसिद्ध्र रश्नाकार कौन है ठीक है इ यह मोश्ट इंपर्टेंट यह बहुत प्रसिद्द लेखक और कभी है तो इनके बारे में पढ़ली है इनकी जो निभंद इस इसमें इन्होंें आग्या जीने क्या विचार परश्ट कीजिए है तो अगेस्ट के जितने भी निबंध है वो पढ़ लीजिएगा और आप लोग की स्टोरी के तरह होते हैं तो आप लोग पढ़ लेंगे तो साने समझ में आ जाएगा ठीक है तो अग्ला कोश्चन है अगला की हिंदी निबंध साहित के विकास के बारे में पढ़ लीजेगा इसका विकास कैसे हुआ निबंध के बारे में कुगल पर सर्च करके एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा यह सारे कोश्चन जो है आपके एक्जाम में आने के चांसे हैं और भी हम आपको कोश्चन बताएंगे फिरहाल इस माडल पेपर में इतने मोस्ट इंपार्टन कोश्चन थे इसमें से कुछ न कुछ तो आपके एक में देखने को मिलेंगे ठीक है और मैं आपको साथ साथ में यह भी बता दूं कि और से कौन सी सब्जेट का माडल पेपर चाहिए कौन सी इनवर्शेटी का चाहिए कमेंट में जरू बताएं फिरहां आप सभी के कोश्चन का प्रियास करता हूं का एंसर दे दो क्यों क्यों करता हूं